हाई आप left इस वीडियो में हम लोग एक हैसे श्टॉक के बारे में डिसक्स करने जा रहे हैं जहांपर आपको आने वाले समय में एक बरा मूव देखने को मिल सकता है अगर श्टॉक upside में जाता है तो भी आपको एक बरा मूव देखने को मिलेगा और अगर stock downside में जाता है तो भी आपको एक बरा move देखने को मिलेगा यह stock F&O में है that means कि आप इसे positionally buy भी कर सकते हैं और positionally sell भी कर सकते हैं अब बात करते हैं stock की stock का नाम है access bank और यह rise का chart तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं region को find out करते हैं और उसके बाद यह देखते हैं कि कौन से label पर हम लोग इसे buy कर सकते हैं और क्या हमारे stop losses होंगे और जब हम लोग sell कर रहे हैं तो हमारे stop losses होंगे और क्या हमारे target होंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं time frame यूश कर रहा हूँ वो है daily का तो मैंने आपको इस वाले breakout label पर भी दिया था जहां से आपको एक अच्छा move देखने को मिला होगा बट कोई बात ने अगर आपने last time अगर miss कर दिया है तो हो सकता है कि आपको इस पर एक अच्छा मौका मिल जाए पैसे कमाने का तो यहां पर मैं क्या करता हूँ simply एक horizontal line को draw करने जा रहा हूँ तो आप यहां पर देख सकते हैं यह जो 990 का जो label था यह kind of resistance की तरह act कर रहा था जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं price इस level को touch करता है and यहां से हमें एक downfall देखने को मिलता है again price इस level को touch करता है again हमें एक downfall देखने को मिलता है price again इस level को touch करता है and फिर से हमें downfall and यहां पर भी आपको thrust को same देखने को मिला है तो आप देख सकते हैं जो 990 का जो label है वो काफी एक strong resistance की तरह act कर रहा है अगर आप वो candlestick pattern आता है तो अगर आप इन तीनों को combine करेंगे तो यह एक kind of evening start pattern है और इसका मतलब यह होता है कि price में हमें एक आने वाले समय में fall देखने को मिल सकता है again देखने को मिल सकता है guarantee नहीं है इसलिए मैं आपको हमेशा करता हूँ कि जो trading है वो पूरी तरसे probability पर based है ना कि guarantee के base पर है अब हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं तो देखें यहाँ पर दो तरह के trader है एक है aggressive और दूसरा है conservative अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसने एक evening start pattern बना दिया है तो वो लोग क्या करेंगे जो aggressive है वो इसके low के नीचे sell order प्लेस करेंगे और इसके high के उपर SL प्लेस करेंगे तो यह होगा sell order और यह होगा आपका SL तो aggressive trader कुछ इस प्रकार से trading करते हैं अगर बात करेंगे conservative trader की जो कि मैं हूँ तो मैं एक proper level पर खेलता हूँ that means कि मैं levels का weight करूँगा break होने का और अगर break होगा उसके अनुसार position बनाऊँगा अगर बात करेंगे selling के लिए तो अगर यह stock 9.45 का अगर नीचे जाता है तो हम एक अच्छे selling देखने को मिल सकती है अगर बात करेंगे stop loss की तो stop loss होगा resistance जो कि है 9.90 रूपिज मतलब यह हुआ कि अगर कोई भी candle अगर इसके ऊपर अगर close कर देगी तो हम लोग अपनी position को exit कर देंगे अगर बात करते हैं target की तो हमारा first target होगा 9.30 का second target है हमारा पास 888 का and third target हमारा पास 8.32 का अब बात आते ही कि अगर यह stock upside में जाता है तो हम लोग कौन से label पर buy कर सकते हैं तो सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं कि 9.90 का जो label है वो kind of resistance की तरह act कर रहा है दूसरा आप यह देख सकते हैं कि यह 1000 रूपिज का जो number है जो कि एक round number है वो भी एक resistance की तरह act करेगा तो कई लोगों को नहीं पता हुआता है कि जो round number होते हैं वो resistance की तरह act करता है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे पहले option chain को study कर लेते हैं तो यह रहा iChat का platform तो यह paid website है मतलब यहाँ पर आपको कोई भी content free में नहीं मिलता है मतलब आपको pay करना पड़ेगा और इसका price ज्यादा नहीं है काफी कम है अब बात करते हैं इसके options chain की और यहाँ पर access bank तो अभी क्या है कि हम लोग last week of expiry में मतलब हम लोग last week है monthly expiry में तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो OI है वो कम देखने को मिलेगा as compared to the next month तो हम लोग क्या करेंगे इसको next month में shift कर देंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि call side में सबसे ज़ादा जो OI है वो है thousand पे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो thousand जो number है वो एक round number है तो वो एक resistance की तरह act करता है और अगर आपने मेरे option वाली एकर series देखी होगी तो मैंने बताया था कि अगर आपको resistance find out करना है तो call side में एक ऐसे strike press को ढूंड़िए जहाँ पर सबसे ज़्यादा OI हो और यह सबसे ज़्यादा OI कहाँ पर है thousand के strike press पर इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि thousand का जो label है वो kind of resistance की तरह act करेगा तो इसके उपर जाएगा तो आपको एक अच्छी buying का मौका दिखने को मिलेगा तो इस तरह से options जेन को read करते है तो हम लोग इसे buy करने जारे है thousand रुपिज के ऊपर हमारा stop loss होगा यह resistance जब prices के ऊपर चला जाएगा तो same label एक support की तरह act करने लगेगा तो कोई भी candle अगर इसके नीचे करेगा तो हम लोग अपनी position को exit कर देंगे अब बात करते हैं target की that means कि हमने thousand रुपिज के ऊपर buy किया 9.90 हमारा stop loss है तो हमारे targets क्या होगे तो सबसे पहले मैं chart को shrink करके देख लेता हूँ कहीं यह अपने all time high के पास तो trade नहीं कर रहा तो यह अपने all time high के पास trade कर रहा है that means कि upside में हमारे पास कोई भी resistance नहीं होगा after thousand तो यह कितना भी उपर जा सकता है तो हर एक 5% या 10% के मूपर partial profit बुक करते रहें I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा Thanks for watching